आप सभी को साइन्स नौलज चैनल की ओर से विश्व पर्यावरन दिवस की हार्द एक शुब काम नाएं तो आए आज हम लोग संकल्प लेते हैं कि पृत्वी को हरा भरा बनाए रखें और अधिक से अधिक पेर लगाएं यही हमारे मानव जीवन की सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा कदम होगा है रो गाइज स्वाहत है आप लोग का हमारे यूट्योब चैनल साइन्स नौलेज में तो आज हम लोग पाने वाले हैं रक्षा तस्वी के बहुत तिक विज्ञान के फर्स्ट पार्ट के कुछ भी भी इंपोर्टेट कुष्चन्स तो हम लोग ने इससे पीछले विडियो में 20 कुष्चन्स को सॉल्फ किया था अब आगे करते हैं तो चलिए आज कि हम पहला कुष्चन और टॉपिक का एकस नमर कुष्चन की और बढ़ते हैं यह गुःत मनुस्य समतलद्रबन की और 3 मीटर प्रति सेकेंड की चाल से आ रहा है तो मनुस्य को दरपन में अपना प्रतिवीम किस चाल से आता हुआ प्रतित होगा तो मनुस्य को दरपन में अपना प्रतिवीम किस चाल से आता हुआ प्रतित होगा इसका राइटन से क्या हो जाएगा इसका राइटन हो जाएगा सी 66 मीटर 30 चाहिस केंड चाहिसे बाच निम्र कुश्चन है सण यूग इफोकस संभाव है केवल इंटल दरपन्ण में अउटल दरपन्ण में समतल दरपन्ण में साधान काच में इसका राइट अपसर इंसर हो जाएगा भी ओऊटल दरपन्ण चाल नब बटते हैं अके उत्तल दर्पन की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है तो इसकी वक्रता तिरजिया होगी एक उत्तल दरपन की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है तो इसकी वक्रता तिर्जा होगी इसका राइट अंसर हो जाएगा 40 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर चलिए 24 वा कुश्चन की और बढ़ते हैं तो हमारा 24 नमर कुश्चन है जब इस नमर कुश्चन आता है यादि किसी वस्तु को एक दरपन के सामने निकट रखने पर प्रतिवीम सीधा बने किन्तु दूर रखने पर उल्टा बने बने उल्टा प्रतिवीम बने तो वह दरपन होगा अप्सन है ए नमबर संतल दरपन बी नमबर आतल दरपन सी नमबर इसका रायत नतर हो जाएगा और बी नमबर आतल दरपन ते तीसरा कुश्चन इसे पच्चीस नमर कुश्चन की और बढ़ते हैं किसी दरपन के सामने आप चाहें जितना दूली पर खड़ा हो आपका प्रतिवीम सीधा ही बनता है संभूता वह दरपन है इसका राइटन दर हो जाएगा संतल या उतल संतल या उतल संतल या उतल संतल या उतल चलिए 26 इसवा नमबर कुश्चन की बढ़ते हैं तो हमारा 26 स्थमानमो इसे बिसदीं आमगर कुश्चन है ? या आइकसा वस्तू को एक दरपन से समुक्म किछी भी भी दूरी पर रखने से उसिफ्स दुंग का प्रतिजी के-चोटा बनता है तो उसे बिस्तेवा इसे तो ह 오늘도 हो जाएग जायेगा उतल संतल दौन या उतल दरपन के लिए सकताइसवां नंबर कुस्चिंगे बढ़ते हैं समारा सथ रपित मेम कुस्चिंग हाय। उत्तल दर्पन स्टंथ सदेव बनता है यह इसका राइट्न हो हो जायगा धूर्व तोस्कों lucky दूर्व तथा फोकस के बीच से इस से 28 नमर कुशें कियों बढ़ते हैं तो मैं 281 मार कुश्यन है कि कि सी बस्तू को हम तभी देख पाते हैं जब वह प्रकास को क्या करता है अब सोसित करें प्रावर्तित करें अब वर्तित करें प्रावर्तित करें प्रावर्तित करें इसका राइट हो जाएगा रावर्तित करें प्रावर्तित करें चलिए इन तीस्वा नंबर कुश्चन के वरते हैं तो हमाई तीस्वा नंबर कुश्चन है किसी दरपन में वास्तवीक प्रतिवीम नहीं बनता है किस दरपन में वास्तवीक प्रतिवीम नहीं बनता है तीस नमर कुश्चन है और तल दरपन के फोकस से चलती किरने प्रावरतन के बाद कहा मिलती है तिसका राइट एंसर हो जाएगा प्रधान अक्ष के समनांतर हो जाती है राइट एंसर चलिए हमारा आज का एक तीस नमर कुश्चन है एक तीस नमर कुश्चन है क्या समतर दरपन बना प्रतिवीम को परदेव प्राप्त किया जा सकता था उतारा जा सकता है नहीं इसका राइट दर हो जाएगा नहीं समतर दरपन से बने प्रतिवीम को परदेवीम को पर नहीं उतारा जा सकता है चलिए बतिस नमर कुश्चन ह प्रकास कि ये किलन किसी सम्टल डर्बर म्लवर सा सच डिकट का कून बनाते हुए ।' टकड़ा ती है तो उसका प्रावर्तन कुन होगह तो सक प्रावर्तन गोग होग। इसकी एज़एवम 2020 問うके आढ़ा है में नंबर भी नम्मबठ टीश हुआ कीसा बनता है वास्त वेंटा है भॉस्तविक बनता हैं भाष्टिक बनता था राइक फॉस्टा नवर्ट थाइन बनता है इसका आइकन सब्सक्राइल पाया गया तो बोस्तु की स्थिती कहां होनी चाहिए तो बस्तु की स्थिति कहां होना होनी चाहिए पहला अप्सन है मुझे फोकस के अंदर के बीच बी नमबर वक्रता के अंदर बासी नमबर वक्रता के अंदर से परें और बी नमबर अप्सन है दरपन के धूरत अमुक फोकस के बीच इसका राइट इंसर हो जाएगा दी जर्पन के दूरत अमुक फोकस के बीच चलिए 35 नमर कुश्चन है 35 नमर कुश्चन है निमलेखित में से किस दर पांद वारा किसी वस्तु का वस्तुर्वी प्रते बीन राप मिल तक या जा सकता है अक्षन है यह नमबर उत्तल दरपन द्वारा संतल दरपन द्वारा उत्तल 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 दरपन द्वारा उत्त सीधा हमेशा उल्टा सीधा भी और उल्टा भी इने से कोई है इसका राइट नसर हो जाएगा ए नुमबर हमेशा सीधा हमेशा सीधा उतल दल्पन ने बना प्रतिम होता है हमेशा सीधा के लिए 37 नमर कुश्चन के बढ़ते हैं तो 37 नमर कुश्चन है और दल्पन में आवर्धित काल्पनी प्रतिमी बनाने के लिए बस्तु को कहां रखा जाता है और दल्पन में आवर्धित काल्पनी प्रतिमी बनाने के लिए बस्तु को कहां रखा जाता है आवार फोकस के अंदर वक्रताक के अंदर के से परें वक्रताक के अंदर फोकस के बीच इसका राइट अंसर हो जाएगा थाइगा बीक में आपकस के अंदर चलिया और ठesan कोश्चन के बड़ते हैं और शाम पुक्रता है और उल्टा भी इनमसे कोई नहीं सका राइट अंशर हो जायेगा एनमबर उल्टा विल्टा आले हुर। सब्सक्राइब के रूप में उपयोग होता है इसका राइटन सरह जागा उत्तल दर्पन उत्तल दर्पन का चलिए सब्सक्राइब के लिए के लिए परकास की किनें करती परकास की किरनें गमन करती इसका राइटन सरह जागा न्यूंपरण करना करती ए इंपोर्टेंट कुस्चन थह प्रकास तरंग का उधारन है और आतल प्रतिवीर हमयशा पेटारी, का सब्सक्राइब एक हमेषा सिदा होता है काल्पनी की प्रतिवीम का और धन होता है कोने टोर तोट याई इक के बरावर में टोन नियुकल को सब्सक्राइब को अप्सरीत हो तोनlen लगती है अंच्छान सब्सक्राइब करती है कि या नहीं करती है इसका राइट अंसर हो जाएगा गोली दर्पन में प्रावर्थन के नियम का पालन होता है 48 नमर खुष्चन घोली दर्पन में में दूर्यों को सदा किसके सापेक्स मापते हैं किसर घर्ट अंसर हो जाएगा धूर्व के सापेक्स धूर्व के सापेक्स चलिए सब्सक्राइब के फोकस पर बनता है इसका राइट एंसर हो जाएगा एम बराबर जीरो एम बराबर जीरो तो कुछिछन है अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना खुले धन्यवाद